Hello friends, myself CA Anup Verma और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं class 11th accounts journal entries का एक बहुत ही important concept, that is journal entries in respect of discount. जब बात डिस्काउंट की आती है तो डिस्काउंट दो तरह का होता है, एक को हम कहते हैं ट्रेड डिस्काउंट और दूसरे को हम कहते हैं Cash discount. हमें समझना होगा कि ट्रेड डिस्काउंट और Cash discount क्या होता है। आइए एक छोटे से एग्जांपल से समझते हैं। मुझे एक सामान खरीदना था, कोई प्रोडक्ट खरीदना था, लेकिन जेब में पैसे नहीं थे। तो मुझे ध्यान आया कि एक शॉप है जहां से सामान खरीद लो और पैसे 30 दिन बाद पे करो तो भी चलता है। मींस उनकी जो सामान बेचने की पॉलिसी है वो क्रेडिट पॉलिसी है। क्रेडिट पॉलिसी का मतलब होता है उधार में सामान बेचना, कि आज सामान ले जाइए, अगले 30 दिन के भीतर जब आपका मन हो आप पे कर दीजिएगा। तो मैंने कहा चलो पैसे नहीं है, वहां चलते हैं, वहां से सामान खरीद लेते हैं। वहां पर मुझे एक प्रोडक्ट पसंद आया, तो मैंने देखा उसका प्राइस कितना है, तो उसमें एक लेबल लगा हुआ था और लेबल में प्राइस लिखा हुआ था रुपीज 1000। ये जो प्राइस ऑलरेडी प्रोडक्ट में लिखा होता है या प्रोडक्ट के साथ जो लेबल होता है उसमें लिखा होता है, इसे कहा जाता है लिस्ट प्राइस। क्या कहा जाता है? List price. आइए ये बात एक बार हम यहां पर लिख भी लेते हैं, लिखते हुए चलते हैं, समझते हुए चलते हैं। जो प्राइस प्रोडक्ट में लिखा हो वो क्या कहलाता है? List price. और जो प्रोडक्ट मुझे पसंद आया है उसमें प्राइस लिस्टेड था रुपीज 1000, लेकिन मुझे ये थोड़ा सा महंगा लग रहा था। तो मैंने शॉपकीपर से कहा, उस सेलर से कहा, वो सेलर है ना, हम परचेजर हैं, मैंने सेलर से कहा कि इतना महंगा तो मैं इसे नहीं खरीदूंगा, अगर आप कुछ डिस्काउंट प्रोवाइड करते हो तो बताइए। उसको लगा कि शायद मैं ये सामान इस प्राइस पर नहीं खरीदूंगा, तो सेलर ने मुझसे कहा ठीक है सर, आप मुझसे 10% डिस्काउंट ले लीजिए। कितना परसेंट डिस्काउंट ले लीजिए? 10%। तो उसके और मेरे बीच में डील फाइनल हो गई, सौदा तय हो गया कि वो ये सामान मुझे बेचेगा, मैं ये सामान उससे खरीद लूंगा, और कौन से प्राइस पर? 900 रुपीज। 1000 का लिस्ट प्राइस था, उसने मुझे 10% का डिस्काउंट दे दिया, तो 1000 का 10% कितना होता है? 100। 100 रुपीज का आप डिस्काउंट काट लेंगे तो प्राइस कितना बचा? 900। तो उसके और मेरे बीच में सौदा तय हो गया है, डील फाइनल हो गई है कि मैं इसे 900 रुपए में खरीद रहा हूं, वो इसे 900 रुपए में बेच रहा है। ये जो डिस्काउंट होता है ना, इसे ही हम ट्रेड डिस्काउंट कहते हैं। ट्रेड discount. मुझे ये मिल गया है कितना परसेंट? टेन परसेंट। फिर आपको तो मालूम है मेरी जेब में पैसे नहीं हैं, क्योंकि मुझे उनकी पॉलिसी के बारे में मालूम है कि वो तुरंत पैसे नहीं लेते हैं। तो मैंने शॉपकीपर से सामान पैक कराया और रख लिया। मैंने कहा मैं बाद में आता हूं तो आपको पैसे देता हूं। शॉपकीपर ने मुझसे कहा कि मैं आपको एक और ऑफर दे रहा हूं। मैंने कहा बताइए। उसने मुझसे कहा कि आप अगर तीस दिन के भीतर पैसे दे देते हैं, आज मुझसे आप सामान लेकर जा रहे हैं, आज से आप तीस दिन गिन लीजिए, थर्टी डेज, थर्टी डेज के भीतर अगर आप मुझे पेमेंट कर देते हैं तो मैं आपको फर्दर डिस्काउंट दूंगा। फर्दर डिस्काउंट मींस ये वाला डिस्काउंट तो मैंने आपको दे दिया है टेन परसेंट का, मैं आपको फाइव परसेंट का और डिस्काउंट दूंगा, लेकिन वो तभी मिलेगा जब आप थर्टी डेज के भीतर मुझे पेमेंट कर देंगे। मैंने कहा अगर तीस दिन से लेट हो गया, अगर मैं थर्टी फाइव डेज के बाद आता हूं तो नहीं नहीं, फिर मैं आपको फर्दर डिस्काउंट नहीं दे पाऊंगा। एक डिस्काउंट तो मैं आपको ऑलरेडी दे चुका हूं टेन परसेंट का, उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो डिस्काउंट आपको मिलेगा ही। लेकिन ये जो मैं फर्दर डिस्काउंट का जिक्र कर रहा हूं ना फाइव परसेंट का, ये दिया जाता है प्रॉम्प्ट पेमेंट पर। प्रॉम्प्ट पेमेंट का मतलब होता है टाइमली बेसिस पर पेमेंट किए जाने पर। अगर मैं आपको तीस दिन का समय दे रहा हूं और आप मुझे तीस दिन के भीतर पेमेंट कर देते हैं तो आपका पेमेंट प्रॉम्प्ट पेमेंट माना जाएगा, और वैसा अगर कोई कस्टमर हमें पे करता है तो उसे हम फर्दर डिस्काउंट अलाउ करते हैं फाइव परसेंट का। मैंने कहा बहुत अच्छा। इस डिस्काउंट को नाम दिया जाता है Cash discount. Cash discount वो कितना परसेंट देना चाह रहे हैं? फाइव परसेंट। और वो फाइव परसेंट कब पे अलाउ करेंगे मुझे discount? If paid within thirty days. अगर तीस दिन के भीतर मैं पे कर दूं तो, तो ये हो गया दो प्रकार का discount, Trade discount और Cash discount. दोनों फिक्स होता है उसी दिन जिस दिन सेल परचेज का ट्रांजैक्शन हो रहा होता है। वो मुझे सामान बेच रहा है, मैं सामान खरीद रहा हूं, उसी दिन ये दोनों को दोनों डिस्काउंट तय कर दिए जाते हैं कि कितना दिया जाएगा, दिया भी जाएगा या नहीं दिया जाएगा। लेकिन दोनों डिस्काउंट में पर्पस का अंतर होता है। उसने मुझे टेन परसेंट का डिस्काउंट क्यों दिया? ताकि वो सामान बेच पाए, क्योंकि वो डिस्काउंट मुझे नहीं मिलता तो मुझे शायद ये प्रोडक्ट महंगा लग रहा था और मैं ये प्रोडक्ट खरीदता ही नहीं। तो चूंकि वो सेल कर पाए, एक्चुअली बेचना खरीदना, खरीदना बेचना जो है उसे हम टेक्निकल लैंग्वेज में ट्रेड कहते हैं, खरीदी बिक्री, इंग्लिश में उसको हम कहते हैं ट्रेड। तो वो मुझे सामान बेच पाए, मैं उससे सामान खरीद पाऊं, ट्रेड हो पाए, that's why एक डिस्काउंट दिया गया है, उसे हम क्या कहते हैं? Trade discount.
लेकिन सामान तो बिक गया। फिर वो मुझे 5% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट क्यों दे रहा है, फर्दर डिस्काउंट क्यों दे रहा है? ताकि मैं उसे 30 दिन के भीतर पे कर दूं। जब सच में उसे मैं अमाउंट पे करूंगा, कैश पे करूंगा, तब वो मुझे एक फर्दर डिस्काउंट प्रोवाइड करेंगे। दैट्स वाई इसे नाम दिया जा रहा है Cash Discount. सामने वाले व्यक्ति को जब लक्ष्मी माता के दर्शन होंगे, कैश के दर्शन होंगे, और वो भी 30 दिन के भीतर दर्शन होंगे, तब जाके वो मुझे Cash Discount प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, अब इसके रिस्पेक्ट में एंट्री कैसे पास की जाती है? इसके रिस्पेक्ट में अगर आप एंट्रीज पास करना चाहते हैं, जर्नल एंट्रीज पास करना चाहते हैं, तो हम कर लेंगे जर्नल एंट्रीज पास। हमें सबसे पहले एक छोटा सा वर्किंग नोट बनाना होता है। आइए जल्दी से हम वर्किंग नोट बना लेते हैं। एक हम यहां प्रिपेयर कर रहे हैं वर्किंग नोट। वर्किंग नोट में हम क्या करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे लिस्ट प्राइस। क्या लिखा जा रहा है? List price. आप मुझे बताइए क्या था इसका लिस्ट प्राइस? इसका लिस्ट प्राइस था रुपीज थाउजेंड। आप चाहो तो यहां रुपी का साइन बना सकते हो। फिर इस लिस्ट प्राइस में मुझे मिला है दो तरह के discount, Trade discount और Cash Discount. सीक्वेंस ध्यान में रखिएगा, सबसे पहले हमेशा लेस किया जाता है Trade discount. कभी ऐसा नहीं होगा कि पहले आप Cash Discount लेस कर दें फिर Trade discount लेस करें। ये सीक्वेंस आपको ध्यान रखना होता है। फर्स्ट प्रायोरिटी में आपको लेस करना होता है Trade discount, सेकंड प्रायोरिटी में आपको लेस करना होता है Cash Discount. तो ठीक है, हम यहां से माइनस कर देते हैं, हम माइनस कर देते हैं Trade discount. मैं आपके लिए यहां पर कैलकुलेशन भी कर देता हूं कि Trade discount आखिर हम कैसे निकाल रहे हैं। ये जो लिस्ट प्राइस था ना, इसी पे अप्लाई किया जाएगा 10%। बताइए 1000 का 10% कितना होता है? 100। और चूंकि माइनस कर रहे हैं, ये निगेटिव आइटम है, इसलिए मैंने इसे ब्रैकेट में रख लिया है। ठीक, चलिए एक तो हमने माइनस कर दिया। अब मुझे बताइए कि डील कितने में फाइनल हुई थी, सौदा कितने में तय हुआ था, बेचने का और खरीदने का जो सौदा तय हुआ था वो हुआ था 900 में। ये कहलाता है बेटा आपका नेट प्राइस। क्या कहलाता है? Net price. तो लिस्ट प्राइस में से जब हम Trade discount माइनस कर देते हैं, उसके बाद जो प्राइस आता है वो कहलाता है आपका नेट प्राइस। एक ऐसा प्राइस जिसमें सच में बेचने का और खरीदने का डील फाइनल हुआ था 900 रुपए में।
लेकिन क्या हमें नौ सौ रुपए पे करना है? अगर हम तीस दिन के भीतर पे कर देते हैं तो हमें नौ सौ रुपए पे करने की जरूरत नहीं है। हाँ, तीस दिन से ज्यादा समय लग गया तो फिर कोई Cash Discount हमें नहीं मिल पाएगा, तब तो डेफिनेटली हमको नौ सौ रुपए ही पे करना पड़ेगा। लेकिन अगर हम प्रॉम्प्ट पेमेंट करते हैं, तीस दिन के भीतर पे कर देते हैं, तो हमें नौ सौ रुपए पे करने की जरूरत नहीं है, हमें फर्दर डिस्काउंट मिलेगा। अब ये डिस्काउंट सेकंड प्रायोरिटी में माइनस किया जाता है, इसे हम कहते हैं बेटा Cash Discount. सर दोनों माइनस ही तो कर रहे हैं ना, किसे पहले माइनस कर रहे हैं किसे बाद में माइनस कर रहे हैं, क्या फर्क पड़ता है? फर्क पड़ता है बेटा, क्या फर्क पड़ता है वो आपको अब इस कैलकुलेशन से समझ में आएगा। बताइए, टेन परसेंट हमने कौन से अमाउंट के ऊपर अप्लाई किया है? थाउजेंड। और फाइव परसेंट हमने कौन से अमाउंट के ऊपर अप्लाई किया है? नाइन हंड्रेड। और नाइन हंड्रेड तक हम कब पहुंच पाए थे? जब हम ट्रेड डिस्काउंट को माइनस कर चुके थे। सो ट्रेड डिस्काउंट अलाउ किया जाता है लिस्ट प्राइस के ऊपर, लिस्ट प्राइस था हमारा थाउजेंड, और Cash Discount अलाउ किया जाता है नेट प्राइस के ऊपर। तो Cash Discount का जो भी परसेंटेज दिया रहेगा उसे अप्लाई किया जाएगा लिस्ट प्राइस पर नहीं, लिस्ट प्राइस पर नहीं, नेट प्राइस पर। जो नेट प्राइस हम यहां कैलकुलेट कर चुके हैं। बताइए नाइन हंड्रेड का अगर आप फाइव परसेंट कैलकुलेट करेंगे तो आई थिंक ये आएगा रुपीज फोर्टी फाइव। इसे भी हम यहां से माइनस कर देते हैं। तो रुपीज फोर्टी फाइव माइनस करने के बाद अब हम देखते हैं कि अमाउंट कितना बाकी रह जाता है। अमाउंट बाकी रह जा रहा है हमारा सिर्फ और सिर्फ एट फिफ्टी फाइव। इसे नाम दिया जाता है कैश प्राइस। क्या नाम दिया जाएगा इसे? Cash price. तो ये हमारा वर्किंग नोट यहां पर कंप्लीट हो चुका है। अब बात आती है जर्नल एंट्रीज की। तो जर्नल एंट्री दो लोग पास करेंगे, खरीदने वाला भी जर्नल एंट्री पास करेगा और बेचने वाला भी जर्नल एंट्री पास करेगा। तो हम दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से वन बाय वन समझ लेते हैं। सबसे पहले हम यहां समझ लेते हैं खरीदने वाले के रिस्पेक्ट में, सॉरी बेचने वाले के रिस्पेक्ट में, जो व्यक्ति बेच रहा है सेलर। तो मैं यहां पर लिख देता हूं आपके लिए in the books of seller, in the, अच्छा एक काम करते हैं, एक छोटी सी बात ना पहले हम लोग यहां पर एज्यूम कर लेते हैं। सेलर और परचेजर का नाम लिख लेते हैं हम लोग। मान लेते हैं कि जो हमारा सेलर है उसका नाम है मोहन और जो परचेजर है उसका नाम हम लिख लेते हैं राम। सेलर का और परचेजर का हम यहां पर क्या करते हैं, नाम लिख लेते हैं। अब, अब अगर हमें एंट्रीज पास करनी होगी तो सबसे पहले हम एंट्री पास कर लेते हैं in the books of seller. क्या नाम था सेलर का? सेलर का नाम था मोहन। तो जो भी हम एंट्रीज पास कर रहे हैं वो सेलर के बुक्स में पास कर रहे हैं, in the books of seller, और सेलर का नाम क्या है यहां पर? मोहन। ठीक है, जर्नल एंट्री पास कर लेते हैं। एक्चुअली यहां पर दो बार एंट्री पास की जाएगी। एक बार एंट्री पास की जाएगी फॉर सेल, जो सामान बेचा गया है उसके लिए, और फिर एक बार हमको एंट्री पास करनी होगी जब सच में हमें पैसा रिसीव होगा तब, क्योंकि ये दो अलग-अलग ट्रांजैक्शन हैं, दो अलग-अलग इवेंट हैं। सामान आज बेचा जा रहा है लेकिन पैसा आज नहीं मिल रहा है। पैसा विद इन अ मंथ, 30 दिन के भीतर कभी भी मिल सकता है, 10 दिन बाद, 15 दिन बाद, 20 दिन बाद। तो जिस दिन हम सामान बेच रहे हैं उस दिन हमें एंट्री पास करनी पड़ेगी सामान बेचने की, और जिस दिन हमें पैसा रिसीव होगा उस दिन हमें एंट्री पास करनी पड़ेगी अमाउंट रिसीव करने की। That's why हमें दो एंट्री पास करनी पड़ेगी। तो पहली एंट्री हम पास कर रहे हैं यहाँ पर फॉर सेल, बेचने की एंट्री पास कर रहे हैं। आप मुझे बताइए सेल की एंट्री हम कैसे पास करते हैं? आप परचेज का डेबिट बैलेंस होता है और सेल्स जो कि रेवेन्यू है इसलिए उसका क्रेडिट बैलेंस होता है। तो जब कभी भी हम कोई सामान बेचते हैं तो हमेशा हम सेल्स अकाउंट क्रेडिट करते हैं। सेल्स अकाउंट तो क्रेडिट कर देंगे, डेबिट क्या करेंगे? डेबिट हम करेंगे मोहन का अकाउंट, सॉरी मोहन का अकाउंट बोल दिया मैंने, राम का अकाउंट जो कि हमारा क्या है, परचेजर, क्योंकि वो हमसे उधार में सामान खरीद रहा है, वो हमारा डेटर है। तो सेल की एंट्री पास करेंगे बेटा आप यहां पर राम या Ram's account, Ram's account debit to sales account, Ram's account debit to sales account. तो इस एंट्री में तो आपको कोई तकलीफ नहीं है। I think मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों को क्रेडिट सेल की एंट्री आती होगी कि हम जब कभी भी किसी व्यक्ति को उधार में सामान बेचते हैं तो उस व्यक्ति का नाम लिख दिया जाता है डेबिट साइड में, और क्रेडिट में जो हम एंट्री करते हैं वो किसके नाम से आता है, सेल्स अकाउंट के नाम से आता है। इंपॉर्टेंट मुद्दा यहां पर है अमाउंट, कि आखिर कौन से अमाउंट से ये एंट्री की जाएगी। तो ध्यान दीजिए, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता रहा हूं। In case of trade discount, अभी हम बेच रहे हैं ना, ये अभी हम इसके रिस्पेक्ट में एंट्री पास कर रहे हैं। देखिए पहला एंट्री हम इसके रिस्पेक्ट में पास कर रहे हैं। यहां पर लिस्ट प्राइस कहीं पर नहीं आएगा, जर्नल एंट्री में लिस्ट प्राइस किसी काम का नहीं है, क्योंकि उस प्राइस पर तो सौदा हुआ ही नहीं था, उस प्राइस पर तो डील हुआ ही नहीं था। ट्रेड डिस्काउंट भी रिकॉर्ड नहीं किया जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। कभी भी trade discount books of accounts में रिकॉर्ड नहीं किया जाता है। बुक्स ऑफ अकाउंट्स में हमें रिकॉर्ड करना होता है डायरेक्टली नेट प्राइस। क्या रिकॉर्ड करना होता है? नेट प्राइस। तो हम यहां पर लिखेंगे 900 डेबिट और 900 क्रेडिट। क्योंकि भले ही प्रोडक्ट में प्राइस थाउजेंड रुपीज लिखा हो, लेकिन क्या मुझे सामने वाले व्यक्ति से जिसने मुझसे सामान खरीदा है उससे मुझे नौ सौ रुपए लेने हैं या हजार रुपए लेने हैं? नौ सौ रुपए लेने हैं, तो मैं वही रिकॉर्ड करूंगा। हम यहां पर ट्रेड डिस्काउंट रिकॉर्ड नहीं करते हैं, तो ध्यान रखिएगा trade discount will never be recorded in books of accounts. ठीक है, पहला एंट्री हो गया। फिर हम दूसरी एंट्री पास करने की कोशिश करते हैं। मान लेते हैं कि हमें पैसा रिसीव हो गया है within thirty days for amount received, और वो भी विद इन थर्टी डेज, क्योंकि तीस दिन के भीतर जब पैसा रिसीव होगा तभी हम सामने वाले व्यक्ति को डिस्काउंट अलाउ करेंगे। बात बहुत ही सिंपल सी है, समझिएगा। हमें कितना पैसा रिसीव होगा। वैसे तो हमें राम से नौ सौ रुपए लेने थे, पर विद इन थर्टी डेज अगर वो हमें प्रोवाइड पैसा पे कर रहा है तो उसे हमें फोर्टी फाइव रुपीज का डिस्काउंट देना पड़ेगा। बताइए पैसा कितना आएगा हमारे पास? एट फिफ्टी फाइव। तो जितना पैसा हमारे पास आ गया उतने से cash account debit, cash account debit, कितना पैसा आ गया हमारे पास? एट फिफ्टी फाइव। और जो पैसा हमारे पास नहीं आ पा रहा है वो है डिस्काउंट अलाउड। यहां पर भी एक बात समझ लेते हैं बेहतर तरीके से। अगर मैं सेलर हूं तो मुझे डिस्काउंट अलाउ करना पड़ेगा, और अगर मैं परचेजर हूं तो मुझे डिस्काउंट रिसीव होगा। अगर मैं सेलर हूं तो मुझे सामने वाले व्यक्ति को डिस्काउंट अलाउ करना पड़ेगा, अगर मैं परचेजर हूं तो सामने वाला व्यक्ति मुझे डिस्काउंट अलाउ करेगा, तो मेरे लिए वो डिस्काउंट रिसीव्ड होगा। डिस्काउंट अलाउड एक प्रकार का एक्सपेंस है, लॉस है। तो हम यहां पर एंट्री पास करते हैं डिस्काउंट अलाउड अकाउंट डेबिट। थोड़ी सी यहां पर एंट्री हम ठीक तरीके से कर लेते हैं। तो मुझे कैश रिसीव हुआ था एट फिफ्टी फाइव, मुझे कैश रिसीव हुआ है एट फिफ्टी फाइव, मुझे डिस्काउंट अलाउ करना पड़ गया है फोर्टी फाइव रुपीस का। और ये जो राम का अकाउंट मैंने अभी थोड़ी देर पहले क्रिएट किया था वो अकाउंट अब क्या हो जाएगा, यहां पर क्लोज हो जाएगा टू राम्स अकाउंट। कितना अमाउंट आ जाएगा? नाइन हंड्रेड।
थोड़ा सा लॉजिकली हम लोग यहां पर समझ लेते हैं कि हो क्या रहा है आखिर, समझिएगा, बहुत ही सिंपल सी बात है। जब कभी भी पैसा हमें रिसीव होता है तो हमें कैश अकाउंट को डेबिट करना होता है। हमने यहां पर कर दिया कैश अकाउंट डेबिट 855, लेकिन मुझे तो उम्मीद थी कि 900 रुपए मिलेंगे, लेकिन मिला सिर्फ कितना, 855। तो मुझे तो यहां लॉस हो गया 45 रुपीस का डिस्काउंट के चक्कर में। लॉस का हमेशा डेबिट बैलेंस होता है, जब कभी भी डिस्काउंट अलाउड आएगा, डिस्काउंट अलाउड वो आपका लॉस होगा। तो यहां पर आपको 45 रुपए का लॉस हो गया है। हाँ, राम नाम का जो मेरा <clears throat> डेटर था आज वो क्लोज हो जा रहा है। तो आपने पढ़ा होगा debit the receiver credit the giver. ये जो पैसे मेरे पास आ रहे हैं वो किसके पास से आ रहे हैं, राम के पास से आ रहे हैं। तो मुझे राम का अकाउंट यहां पर क्या करना होगा, क्रेडिट करना होगा। तो ये यहां पर हमारी एंट्री कंप्लीट हो जाती है। एक काम करते हैं, in the books of seller तो हो गया है, जल्दी से हम देख लेते हैं कि परचेजर, परचेजर जो है वो कैसी एंट्रीज पास करता है। इसे मैं यहां रख देता हूं ताकि आप देख पाएं और कंपेयर कर पाएं। अभी हम यहां पर फिर से एंट्रीज पास कर लेते हैं एक बार। In the books of purchaser. देखिए अब हम एंट्री पास करना चाह रहे हैं in the books of purchaser. क्या नाम था परचेजर का? परचेजर का नाम था राम। राम के बुक्स में राम सबसे पहले एंट्री जो पास करेगा वो परचेज फॉर परचेज, सबसे पहले वो एंट्री पास करेगा फॉर परचेज। बताइए परचेज का अकाउंट क्या किया जाता है? डेबिट। तो ये एंट्री पास करेगा purchase account debit, purchase account debit to, किससे खरीदा है उसने? सेलर से। सेलर का नाम क्या है? मोहन, मोहन्स अकाउंट। ये तो आप जानते ही हैं परचेज का एंट्री कैसे पास किया जाता है, क्रेडिट परचेज के रिस्पेक्ट में एंट्री कैसे पास की जाती है। एक्चुअली इंपॉर्टेंट है यहाँ पर अमाउंट। फिर से मैं ये कहूंगा कि हजार रुपए की एंट्री नहीं की जाएगी, सौ रुपए की भी एंट्री नहीं की जाएगी। जो भी एंट्री की जानी है वो डायरेक्टली की जानी है नाइन हंड्रेड रुपीज से। दूसरा, for payment within thirty days, अगर मैं तीस दिन के भीतर सामने वाले व्यक्ति को अमाउंट पे कर दूं तो मेरा ये जो मोहन नाम का क्रेडिटर था वो क्लोज हो जाएगा। तो सबसे पहले मुझे इसे डेबिट करना पड़ेगा, मोहन्स अकाउंट डेबिट।
कितने से डेबिट करना पड़ेगा? नाइन हंड्रेड रुपीज से। हालांकि मैं उसको नाइन हंड्रेड रुपीज पे नहीं कर रहा हूं, लेकिन फिर भी मोहन का अकाउंट मेरी किताबों से पूरा नाइन हंड्रेड रुपीज से राइट ऑफ कर दिया जाएगा। मेरे बुक्स ऑफ अकाउंट से उसे नाइन हंड्रेड रुपीज से राइट ऑफ कर दिया जाएगा। टू, बताइए इस नाइन हंड्रेड रुपीज में से मैंने कितना अमाउंट कैश में पे कर दिया है? एट फिफ्टी फाइव। अगर एट फिफ्टी फाइव मेरे जेब से जा रहा है तो मुझे कैश अकाउंट को क्रेडिट करना पड़ेगा और यहां लिखना पड़ेगा टू कैश अकाउंट। कितने रुपए से लिखना पड़ेगा? एट फिफ्टी फाइव। हाँ, अब चूंकि मैं परचेजर था, मुझे नौ सौ रुपए की जगह सिर्फ पे करना पड़ा एट फिफ्टी फाइव, तो मुझे फोर्टी फाइव रुपीज का डिस्काउंट रिसीव हो रहा है, तो मुझे यहां पर लिखना पड़ेगा टू डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट। कितने का डिस्काउंट मुझे रिसीव हो रहा है? फोर्टी फाइव रुपीज का, तो यहां पर फोर्टी फाइव रुपीज आ जाएगा। एक छोटी सी बात बस लास्ट में मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूं, बाकी सारी चीजें सिंपल थी। यहां पर, यहां पर देखिए, एक बार हमने डिस्काउंट अलाउड अकाउंट ओपन किया है और एक बार हमने यहां पर डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट ओपन किया है। दोनों के दोनों डिस्काउंट अकाउंट हैं, लेकिन दोनों अलग-अलग अकाउंट हैं। एक है हमारा डिस्काउंट अलाउड और दूसरा है हमारा डिस्काउंट रिसीव्ड। डिस्काउंट अलाउड हमेशा लॉस होता है, डिस्काउंट रिसीव्ड हमेशा प्रॉफिट होता है। सो, लॉस का हमेशा डेबिट बैलेंस होता है, प्रॉफिट का हमेशा क्रेडिट बैलेंस होता है। तो डिस्काउंट अलाउड की एंट्री हमेशा डेबिट साइड में ही होती है और डिस्काउंट रिसीव्ड की एंट्री होती है क्रेडिट साइड में। तो आप सिर्फ डिस्काउंट अकाउंट नहीं लिखेंगे कभी भी, आपको इस बात को यहां पर बाइफर्केट करना पड़ेगा, सेग्रीगेट करना पड़ेगा कि भाई वो डिस्काउंट रिसीव्ड है या डिस्काउंट अलाउड है। अगर डिस्काउंट आप अलाउ कर रहे हैं, आपका लॉस है, तो डिस्काउंट अलाउड के नाम से लिखना पड़ेगा। डिस्काउंट अगर आप रिसीव कर रहे हैं तो डिस्काउंट रिसीव्ड के नाम से लिखना पड़ेगा। डिस्काउंट अलाउड डेबिट साइड में, डिस्काउंट रिसीव्ड क्रेडिट साइड में। उम्मीद करता हूं कि डिस्काउंट के रिस्पेक्ट में ये जो एंट्रीज पास की जाती हैं वो आपको बेहतर तरीके से समझ में आ गई होंगी। आगे से हमेशा ध्यान रखिएगा कि डिस्काउंट दो तरह के होते हैं, एक ट्रेड और एक कैश। ट्रेड डिस्काउंट की कहीं पर कोई भी एंट्री नहीं की जाती है। ये जो एंट्री हमने की है ना फोर्टी फाइव रुपीज, कौन सा डिस्काउंट था? Cash discount. ये जो एंट्री हमने की है ना फोर्टी फाइव रुपीज, ये भी कौन सा डिस्काउंट था आपका? Cash discount. आप इन दोनों के बुक्स में, in the books of seller, in the books of purchaser देख लीजिए, कहीं पर भी आपको हंड्रेड रुपीज की एंट्री नजर नहीं आएगी। सिंपल सी बात है, ट्रेड डिस्काउंट कहीं पर भी हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉर्ड नहीं किया जाता है। उम्मीद करता हूं कि डिस्काउंट के रिस्पेक्ट में बातें आप लोगों को बेहतर तरीके से समझ में आ गई होंगी। आज इस लेक्चर में इतना ही करते हैं, किसी और टॉपिक के साथ नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। तब तक पढ़ते रहो, बढ़ते रहो।